Hello welcome back to ADBZ architect और आज हम लाए हैं आपके लिए एक फ्लोर प्लान। ये हमारी एक्चुअली थर्ड वीडियो होगी इस सीरीज़ की। पहले हम आपको वॉक थ्रू दिखा चुके हैं, आज हम आपको जो शेयर करेंगे वो एक फ्लोर प्लान है 40 बाई 60 प्लॉट एरिया का, यानी कि 40 फीट इसका फ्रंट है और 60 फीट इसकी डेप्थ है। ठीक है, ये एक्चुअली एक थ्री बी एच के सेट होगा और इसकी जो बाकी की रिक्वायरमेंट्स हैं और जो डिटेलिंग है, जो साइजेस हैं, वो हम आपको अब दिखा देते हैं। तो ये है इसका फ्लोर प्लान, मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका जो एक्चुअली फ्रंट है वो है 40 फीट और जो इसकी डेप्थ है वो है 60 फीट। 40 बाई 60 का ये हमारा प्लॉट है। जैसा मैंने आपको बताया, इसमें तीन बेडरूम रहेंगे, एक ड्राइंग रूम रहेगा, एक किचन रहेगी और बाकी जो इसकी टॉयलेट और स्टोर है वो हम आपको प्लान के साथ दिखाते चलेंगे। तो इसमें ओपन की बात करें तो ये टू साइड रोड है, इसमें एक फ्रंट में आपका रोड रहेगा और एक आपका राइट साइड में इसमें रोड रहेगा। दोनों से हम एंट्री लेंगे, एक में प्राइमरी एक में सेकेंडरी। तो हमने लेफ्ट साइड में इसमें मेन एंट्री दी है। मेन एंट्री के साथ ही हमारे इसमें पोर्च आ जाएगा। पोर्च का जो साइज रहेगा वो 14 बाई 23 फीट का रहेगा, जो कि एनएफ है। ठीक है, इसी के साथ साथ हमने राइट साइड में एज पर क्लाइंट रिक्वायरमेंट हमने लोन के लिए स्पेस छोड़ा हुआ है, जो कि सात फीट वाइड रहेगा। इसमें आप प्लांटेशन, लैंडस्केपिंग या सिटिंग एरिया आराम से बना सकते हैं। ठीक है, तो हमारी इसमें दो एंट्री हैं, एक प्राइमरी एक सेकेंडरी। सेकेंडरी फॉर गेस्ट और प्राइमरी फॉर द ओनर. ठीक है, तो इसको हम जूम करते हैं। ये वाली जो एंट्री रहेगी ये ड्राइंग रूम से होते हुए रहेगी और इसका जो साइज रहेगा ड्राइंग रूम का वो 14 बाई साढ़े पंद्रह फीट रहेगा। इसमें जो सीटिंग अरेंजमेंट है वो एल शेप में है और इसकी जो एलसीडी यूनिट अगर आप रखना चाहें तो लेफ्ट वाली वॉल पर आप लगा सकते हैं। ठीक है, और इसमें से ही हमने एक आर्च दिया है, मतलब एक ओपनिंग दी है जो हमारी लॉबी में जाएगी। अगर आपको प्राइवेसी थोड़ी इंक्रीज करनी है इसकी तो आप आर्च या ओपनिंग ना दे करके इसमें लेफ्ट साइड में डोर लगा सकते हैं, तो इससे आपकी प्राइवेसी बढ़ेगी। यानी कि अगर ड्राइंग रूम में आप बैठे हैं तो लॉबी का अंदर को अंदर नहीं दिखेगा। तो अब हम चलते हैं हमारी प्राइमरी एंट्री की तरफ। ये पोर्च से हमारी जो एंट्री है साढ़े तीन फीट की हमारी मेन एंट्री रहेगी। ठीक है, इसके बाहर हमने कुछ ग्रीनरी के लिए प्लांटेशन का स्पेस दे रखा है, आप यहाँ पे प्लांट वगैरह लगा सकते हैं। तो यहाँ से एंटर होने के बाद आपको जो है एक लार्ज लॉबी मिलती है। इसका जो साइज है, क्योंकि क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी कि उनको बहुत लार्ज लॉबी चाहिए जिसमें जो है फंक्शन वगैरह भी आसानी से कर सकें, तो इसमें हमने जो साइज लिया है वो 28 बाई 25 फीट का इस लॉबी का साइज है। इसमें आपको लिविंग एरिया मिल जाता है, यहाँ पे आपकी एलसीडी यूनिट आ जाएगी। बहुत बड़ा आपको डाइनिंग एरिया मिल जाता है। आप यहाँ पे पूजा वगैरह भी अरेंज कर सकते हैं। और ये जो आप स्टेप देख रहे हैं, ये जो हमारी सेकंड वाली रोड है, वहाँ से हमने एक एंट्री दे रखी है। और रोड के पास, एंट्री के पास से ही हमने यहाँ से स्टेयर केस शुरू कर दिया है, ताकि जो फ़र्स्ट फ्लोर पर जाना है तो वो इजीली एसेसेबल रहे। तो ये तो हमारा लॉबी की एक्टिविटी होगी। अब हम लॉबी से जो कनेक्ट स्पेसेस है, उनको शो कर देते हैं। फ़र्स्ट तो हमारा कनेक्ट है किचन। किचन का जो साइज़ रहेगा वो नौ बाई साढ़े पंद्रह फीट रहेगा। ठीक है, एल टाइप में इसमें, एल शेप में इसमें हम मॉडुलर किचन बनाएँगे। इसका वेंटिलेशन हम चाहें तो राइट साइड से रख सकते हैं और चाहें तो फ्रंट से भी रख सकते हैं। हमारे पास दोनों तरफ़ ओपनिंग है। ठीक है, फ्रंट में हम जो है प्लांटेशन यूज़ करेंगे तो विंडो ढक जाएगी, इसलिए हमने राइट साइड से विंडो इसमें दी है। Then हम जो है लॉबी से गेस्ट रूम की तरफ़ चलते हैं। लॉबी में से हमने दिया है एक डोर गेस्ट रूम के लिए, तो 10 बाई साढ़े बारह फीट का इसमें गेस्ट रूम रहेगा। उससे अटैच कर रखी है हमने एक टॉयलेट, तो ये छः बाई छः की हमारी टॉयलेट रहेगी। ठीक है, और इनके वेंटिलेशन के लिए हमने जो है ओपन स्पेस दे रखा है। ये मैं आपको शो कर देता हूँ। ये हमने ओपन स्पेस रहेगा, मतलब ये ऊपर से खुला रहेगा, तो इसका बेनिफिट ये होगा कि टॉयलेट का इसके यहाँ से वेंटिलेशन हो जाएगा। Then हमारा गेस्ट रूम हो गया है। अब बारी आती है हमारे बेडरूम वगैरह की। तो ये हमारा बेडरूम टू रहेगा, इसको हम बेडरूम वन मान लेते हैं। ठीक है, जो बेडरूम वन है इसका साइज है सोलह बाई तेरह फीट और इससे कनेक्ट कर रखा है हमने store room. As per requirement एक बेडरूम में हमें सिर्फ स्टोर रूम देना था और दूसरे बेडरूम में ड्रेसिंग प्लस टॉयलेट। तो ये फर्स्ट में हमने खाली बेडरूम दिया है। इसका जो अरेंजमेंट होगा वो लेफ्ट वाली वॉल पर आप बेड रख सकते हैं और फ्रंट वॉल पर आप एलसीडी यूनिट रख सकते हैं। Then जो हमारा सेकंड वाला बेडरूम है उसमें आप बैक वॉल पर बेड रख सकते हैं और लेफ्ट वाली वॉल पर एलसीडी यूनिट रख सकते हैं। प्लस इसमें सेकंड ऑप्शन ये भी है, आप जो हमारी बिल्कुल बैक वाली वॉल है उस पर आप बेड रख सकते हैं और फ्रंट में एलसीडी यूनिट रख सकते हैं। ठीक है, अब हम बेड से अटैच जो हमारा ड्रेस प्लस टॉयलेट है वो शो कर देते हैं। ये हमारा सिक्स बाई फाइव का ड्रेसिंग रूम रहेगा और इससे अटैच है आपकी टॉयलेट छः बाई साढ़े सात फीट की, और इसका जो वेंटिलेशन है वो हमारा रोड साइड से हो रहा है। तो ये मैंने आपको स्पेसेस बता दिए हैं, हमने किस तरीके से अरेंज किए हैं, उनके साइजेस क्या हैं। अब हम इसका एक ओवरऑल वेंटिलेशन लुक ले लेते हैं कि उसका सही भी है या नहीं, एनफ है या नहीं।
ड्राइंग रूम का चेक करते हैं तो फ्रंट साइड से ड्राइंग रूम का हो रहा है, ठीक है। गेस्ट रूम का चेक करें तो फ्रंट में क्योंकि पोर्च का जो एरिया है वो ओपन है तो गेस्ट रूम का वेंटिलेशन भी हो जाएगा। और किचन का वेंटिलेशन मैंने आपको बताया है, दोनों साइड से ओपन है। और लॉबी का वेंटिलेशन के लिए तो ये पूरा हमारा रोड है, हम जितनी भी बड़ी विंडो लगा सकते हैं यहाँ पे। और इसी तरीके से टॉयलेट का वेंटिलेशन नहीं हो रहा था तो हमने ओपन स्पेस दे दिया है ताकि टॉयलेट का वेंटिलेशन भी हो जाए। देन इस लास्ट वाली टॉयलेट का वेंटिलेशन भी हमारा रोड से हो जाएगा। तो ये थी इसमें वेंटिलेशन प्लान। और अगर आपका प्लॉट साइज़ भी अप्रोक्स 40 बाई 60 है तो आप इससे रेफरेंस ले सकते हैं या आई होप आपने ले लिया होगा। और अगर आपका प्लॉट साइज़ या रिक्वायरमेंट डिफरेंट है तो आप डायरेक्टली हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन के थ्रू और आप अपनी रिक्वायरमेंट हमें बता सकते हैं और हम आपके जो है उनको प्रॉब्लम को सॉल्व करके आपको फ्लोर प्लान वगैरह बना के आपको सेंड कर देंगे। So thanks for watching ADBZ Architects. और अगर आप आगे की डिटेल जो है, जो हम अपडेट डालते हैं वो लेना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि जो भी हम अपडेट जैसे अपलोड करें वो फ़ौरन आपके पास पहुंच जाए। So thanks for watching, take care, bye bye.